बाच्चों अब यह देख रहे हैं मैं आपको गन बनाना चिखा रहा हूं बंदूग बनाना चिखा रहा हूं देखिए बंदूग कर्षे बरावर दिख रहा है ना आपको, यह मैंने पहले से बना के रखी है, देखिए चलाने का टाइम में ऐसा पकड़ना है, और देखिए एकदम बरावर बंदूग बन गई है, अब इसको मैं आपको बनाने के लिए सिखा रहा हूं, यह यहां रख द करता हूं, देखिए, अब दूसरी है मेरे कापास में, एक ऐसा कावच लेना है आपने, एक ऐसा स्वेर कावच लेना है, बरावर कावच लेना है, उसको फिर आपने क्या करना है, ऐसा यहां पर रखना है, ऐसा रखके आपने इधर को ऐसा मोड़ना है, यह आसा तरीका है, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है बस आपको देखने से पता चल जाएगा यह देखे यह बरावर बरावर ऐसा हो गया है पर आप इसको ऐसा करिए मोर दीजिए ऐसा कि मोर दीजिए आपने इसको पल्टी कर लिजिए आप ऐसा पल्टी कर दीए फिर आप इधर से उसको यह बरावर यहां पर ऐसा मोरी फिर आप इधर का वाल जितना पचा हुआ है फिर उसको ऐसा मोरी एसा आप Ninछा बजाग को कर ton मोरी एदी आपने lent मोरी आप बाद एसा मोरी आपन पBayतो आपने वाल मोरी आ अपने आपने आप अणे जिए आपने निसको यह सामर ब―ाह पकशने आपने पने आपने एसा LOBARK औरी आपने आपने沒關係 Mexic और फिर पहलती कर दिए पढ़ती करके फिर आप ऊसको एक बार फिर आईसा मूडिए ऐसा मूडिए है रहे पार कर आप उसको ऐसा मूडिएunt एक बार फिर आप उसको ऐसा मूड़िए एक बार फिर आप उसको इस तरह से भी मूड़िए और यह पूलिए अब यह पूल देखें यह पतंग भी लगर्गा आपको जैसा एक पतंग चलती है ना ये ये पतंग उड़ाते हैं ये पतंग भी बन गई है अभी फिर इसको आप दूसरे तरफ से खोलिए इसको ऐसा हो गया अब ये जो भाग है आपका ये भाग को आप ऐसा पकड़िए और ऐसा पकड़िए इसको पकड़ के आप उसको ऐसा खोल अब आपका शेप बन गया है अगर हम ऐसा देखें तो घोड़े के कान भी बन जाते हैं लेकिन अब यह अपने को बंदूग बनानी है तो फिर हमने इसको ऐसा फोल्ड कर दिया अब देखिए यह फोल्ड करके यह बंदूग का जो सामने का जो इसको आपका हाथ में पकड़ा जाता है जो यह चीज बन गई आपकी इसको आप यहां रख देते हैं यह बन गई आपकी चीज की अब आपको इसको नली बनानी है तो नली जो बनाएंगे इसको यहां से थोड़ा बैंड करेंगे रोल करेंगे रोल ऐसा जब रोल हो जाएगा तो इसको रोल होते होते यह देखिए रोल हैसा हो गया है रोल होने के बाद में यहां आप क्या चरिए फेवी कोल इसको लगा दीजिए थोड़ा सा यहां पर तांकि यह खुलेगा नहीं यह हो गया अब आप तयाद अब इसका यह मुँः फोड़ा चिपका हुआ है इसको केंची से कार दीजिए थोड़ा ऐसा बढ़ा हो आप कट्रेंगा यह गौल हो गया है अब अब इसको थोड़ा सा हाथ से ऐसा चिपका दीजिए ऐसा चिपका दीजिए यहां भी थोड़ा आप फिर भी कोल लगा दीजिए अब इसको इसके अंदर में भीड़ीयद में दालना है कि इसके छिव औरूस्चे में अगला थीजिए और रखने के बाद में इसको एसा दवाईये थोड़ा दवा के इसको ऐसा बैंड करैंजिए यह देखे इसको बैंड कर देने से यह गंड बन आपका और यहां भी थोड़ा फेबरी को लगा दीजिए यह देखिए आपका गन बन गया है यह मैंने पहले से रिडी की है यह अभी बनाई है आपके गन बन गया आपकी